हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका वैरायटी न्यूज़ में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे लखनऊ ipl के पंद्रहवें सीजन के लिए ऑक्शन 12 और 13 फरवरी को बेंगलोर में आयोजित किया जाएगा, जिसमें कई खिलाड़ी ऐसे हैं जिन पर पैसा पानी की तरह बहा दिया जाएगा। ऐसा माना जा रहा है दोनों नई फ्रेंचाइज के कप्तान चुन लिए जाने के बाद भी अभी कुछ फ्रेंचाइज अपने के लिए कप्तान की तलाश कर रही है, जिसमें RCB भी एक फ्रेंचाइज है जो कि इस ऑक्शन में अपने लिए कप्तान की तलाश में है। रिटर्न खिलाड़ियों में नहीं है कोई कप्तान। RCB में तीन रिटर्न खिलाड़ी है, जिसमें विराट कोहली, मोहम्मद सिराज और ग्लेन मैक्सवेल को रखा गया है। विराट कोहली कप्तानी छोड़ चुके हैं। फ्रेंचाइज मैक्सवेल को उनके बल्लेबाजी में उठते गिरते हुए प्रदर्शन को देखते हुए कप्तान नहीं बनाना चाहेगी। हाँ तो दोस्तों, क्या लगता है आपको किस खिलाड़ी को कैप्टन बना सकती है RCB? हैदराबाद के हैदराबाद टीम के पूर्व कप्तान डेविड वार्नर इस बार ipl ऑक्शन में बोली का हिस्सा है, जिस वजह से अहमदाबाद टीम की ओर से उन्हें कप्तान बनाने की अफवाह सामने आई थी। लेकिन हार्दिक पांड्या के अहमदाबाद फ्रेंचाइज के कप्तान बनने का आधिकारिक ऐलान हो चुका है, जिससे डेविड वार्नर का ऑप्शन वहां से हट चुका है। जिसके बाद अब डेविड वार्नर पर कई फ्रेंचाइज नज़र बनाए हुए हैं। ऐसा माना जा रहा है कि डेविड वार्नर को खरीद कर RCB उन्हें कप्तान बना सकती है। हाँ तो दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि मुझे डेविड वार्नर ही सबसे अच्छा ऑप्शन क्यों लगा। डेविड वार्नर सलामी विस्फोटक बल्लेबाज है, जैसा कि आप जानते हैं। ipl में उनका बल्ला हर सीजन में अंकों अनेकों रन उगलता है। अगर डेविड वार्नर को RCB की टीम अपने पक्ष में कर लेती है, तब विराट कोहली और डेविड वार्नर की जोड़ी अपनी टीम को बहुत अच्छी शुरुआत दिला सकती है और काफ़ी बड़ा लक्ष्य भी बना सकते हैं। साथ ही विरोधी टीम में अपनी बल्लेबाजी से अपनी बल्लेबाजी से गेंदबाज को भी ध्वस्त कर सकते हैं। और दोस्तों, रही बात डेविड वार्नर के ipl प्रदर्शन की, तो सनराइजर्स हैदराबाद के साथ रॉयल चैलेंजर के फाइनल मुकाबले में डेविड वार्नर ने विराट कोहली की अगुवाई वाली RCB को मात देकर अपना पहला ipl खिताब 2016 में अपने नाम किया था। डेविड वार्नर की कप्तानी में हैदराबाद की टीम कई सीजन का कमाल प्रदर्शन कमाल का प्रदर्शन कर चुकी है।